Priyanka Chopra की hollywood सीरीज सीटाडेल का प्रमोशन बहुत किया गया। Priyanka Chopra अपनी इस सीरीज के प्रमोशन के लिए इंडिया भी आई। इस सीरीज में Priyanka Chopra है, इसके चर्चे इतने हुए कि अब इसका एक हिंदी वर्जन भी बन रहा है जिसमें वरुण धवन है। लेकिन अब सीरीज को लेकर जो खबर आई है उससे कह सकते हैं कि प्रियंका की वजह से वरुण की ये सीरीज भी बंद होने की स्थिति में है। एक्चुअली सिटाडेल जो है वो अमेज़न प्राइम की one of the costliest web series है। इस सीरीज में भारी भरकम बजट लगाया गया है। जितना बजट इस सीरीज में लगाया गया है उतना बजट रिकवर तक नहीं हुआ है। ये सीरीज बुरी तरह फ्लॉप हुई है और प्रोड्यूसर्स को इस सीरीज से $250 मिलियन का नुकसान हुआ है, जो कि 2000 करोड़ के बराबर है। बात यहां तक पहुंच गई है कि अमेज़न के जो सीईओ है एंडी जेसी, उन्होंने अपनी टीम को review करने के लिए कहा है कि आखिर सिटाडेल में कहां कहां कितना पैसा लगा, इसकी एक लिस्ट तैयार करो और कहां बजट का इस्तेमाल हुआ है। कहा तो ये भी जा रहा है कि प्रोड्यूसर्स जो है वो इस सीरीज को लेकर मुआवजा भी मांग सकते हैं। तो जो Priyanka Chopra एक तरफ hollywood में जाकर इंडियन फिल्मों की, bollywood इंडस्ट्री की धज्जियां उड़ाती है, कभी कहती है कि यहाँ पर हीरोइंस को हीरो का इंतजार करना पड़ता है, हीरोइंस की कोई वैल्यू नहीं है, bollywood में हीरोइंस के सिर्फ ब्रेस्ट और उनके बम्स के बारे में ही बात होती है, वो Priyanka Chopra मीनिंगफुल सिनेमा करने जब hollywood पहुंची तो वहां पर भी उन्होंने एक ऐसी सीरीज दी जो सबसे बड़ी फ्लॉप कहलाई जा रही है और मेकर्स को टेंशन लगा दी है कि आखिर अब इस करोड़ों के नुकसान की रिकवरी कैसे की जाए। सिटाडेल का हिंदी वर्जन बन रहा है जिसमें वरुण धवन और समांथा काम कर रहे हैं।